हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का GS World के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। मैं हूं कपिल देव और आज है दिनांक 8 फरवरी। तो बहुत बहुत स्वागत करता हूं आप सबका अपने इस इन्वायरमेंट एक्सप्रेस में। तो जहां हम देखते हैं कुछ खट्टे कुछ मीठे प्रश्न कहाँ इन्वायरमेंट के, जो आपके आगामी एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होते हैं। यानी कि कहा जाए प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन भी हम लाते हैं साथ में आपके लिए, और संभावित वो प्रश्न जो आपके आगे आने वाले एग्जाम में बनने वाले हैं। तो आप सभी का एक बार बहुत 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 स्वागत। सभी लोग क्या करेंगे, सभी लोग एक बार सेशन को शेयर कर देंगे ताकि जो और लोग हैं वो क्या हो सकें, जुड़ सकें हमसे। जी हाँ, ताकि जो और लोग हैं वो जुड़ सकें। तो जी हाँ, सभी का स्वागत बच्चों। आकृति, सरिता, कुंदन, अंकित जी, बहुत बहुत स्वागत। एकता, आपका भी स्वागत। तो चलिए बात करते हैं किस पर, अपने प्रश्नों पर। तो प्रश्नों की श्रृंखला शुरू करते हैं। तो देखते हैं आज हमारे पास क्या क्या प्रश्न है हमारे लिए। जी हाँ, प्रश्नों की बात करते हैं। बस एक सेकंड दीजिएगा। जी हाँ, चलिए बात करते हैं किस पर, प्रश्नों पर बात करते हैं अपने, और खास करके वो प्रश्न जो आपके लिए क्या है, महत्वपूर्ण होते हैं। अब जैसे हम बात करते हैं किसकी, बात करते हैं इन प्रश्नों को लेके कि भाई ये जो प्रश्न हमारे हैं क्यों इतने ज़रूरी हैं। खास करके जैसे हम बात करते हैं यूपीपीएससी की, बात करते हैं यूपीएससी की, तो इनमें वेटेज क्या है दोस्त, वेटेज बहुत ज़्यादा होता है किसका, इन्वायरमेंट का। अब इन्वायरमेंट हमेशा क्या करता है बच्चा, हमेशा बहुत हल्के में लेता है, हमेशा हल्के में लेता है। और यही गलती करते हैं हिंदी माध्यम वाले बच्चे, जिनका इन्वायरमेंट में देखा जाए क्वेश्चन अधिकांश गलत होता है। 17 एवरेज क्वेश्चन आते हैं कहां आपके यूपीएससी में, और 10 से 11 क्वेश्चन एवरेज आते हैं आपके कहां, यूपीपीएससी में। तो अगर इन सब सब्जेक्ट पर या फिर कहा जाए इन सब विषयों पर अगर आप अपनी रणनीति बनाते हैं तो आई गारंटीड दोस्तों कि भाई आपकी जो रणनीति है वो सफल होगी। और जो प्रीलिम्स का बैरियर आपको लगता है ना कि ये बैरियर है, भाई ये चेक पोस्ट है, बैरियर नहीं है कोई खास बहुत बड़ा। इसको पार करके आप आसानी से कहां पहुंच सकते हैं, मेंस में। असली लड़ाई तो मेंस में है दोस्त, इसको तो बस पार करना है। तो पार करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, थोड़ी रणनीति सेट करनी पड़ेगी। ठीक, आप कहीं जाने के लिए क्या करते हो, कोई प्रोग्राम सेट करते हो ना कि हमें कहाँ पहुंचना है, दिल्ली पहुंचना है अपने गांव से। तो गांव से निकलेंगे किससे, बस से। गांव से निकलेंगे किससे, बाइक से निकलेंगे, वहां जाएंगे, ट्रेन पकड़ेंगे फलाने स्टेशन से, स्टेशन से कहाँ उतरेंगे, नई दिल्ली स्टेशन उतरेंगे, उसके आगे कहाँ जाएंगे, मेट्रो पकड़ेंगे, कैब करेंगे, ऑटो से जाएंगे, किससे जाएंगे। तो रणनीति सेट करते हो आप। उसी तरह से आपको अपने एग्जाम को लेके भी क्या करना है, रणनीतिक जो है वो तैयारी करनी पड़ेगी आपको। हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी यूपीएससी अच्छी तरह जानता है आपसे कि आपने पढ़ रखी हैं चीजें।
दिमाग को पढ़िए, उसके आपसे चाहता क्या है, ऐसी चीजें पढ़िए। और यूपीएससी खास करके भाई बेसिक्स तो आपने पढ़ रखी, लेकिन जो यूपीएससी है दोस्त वो आपको आपको अक्सर किताबों में नहीं मिलेगी, ये याद रखिएगा। यही चीजें हैं कि आपको सीखनी है, यही चीजें हैं आपको करनी है। चलें, इन्वायरमेंट ज्योग्राफी एक नहीं है दोस्त, मैं बार बार कहता हूं, यही गलती आप लोग बार बार कर रहे हैं। एनवायरमेंट और ज्योग्राफी एक विषय नहीं है, अलग अलग विषय है। जिस दिन आप लोग एनवायरमेंट ज्योग्राफी को अलग अलग करके पढ़ना शुरू कर देंगे तब आपको अंतर समझ में आएगा, तब उसका मर्म आपको समझ में आएगा कि हाँ ज्योग्राफी कहां अलग है और आपका जो एनवायरमेंट है वो कहां अलग है। ठीक, चलिए अब बात करते हैं, चलिए शुरू करते हैं दोस्त अपने प्रश्नों की श्रृंखला को। तो प्रश्नों की श्रृंखला की बात करें तो पहला प्रश्न आपके लिए है, साधारण सा प्रश्न है। आज देखा जाए तो काफी आसान आसान से प्रश्न होने वाले हैं आपके लिए, आसान से लेकिन काफी देखा जाए ज्ञानवर्धक प्रश्न होंगे आपके लिए, जो आपके दिमाग के दरवाजे खोलेंगे। तो हाल ही में समाचार पत्रों में चर्चा में रहा डस्की ट्रेटो ट्रेटाका, डस्टी ट्रेटाका निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? जी हां, तो ये एक नाम सुना होगा आपने जिसका नाम है क्या, डस्टी ट्रेटाका। जी हां, डस्की ट्रेटाका ये क्या है दोस्त, निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? यह एक हिरण है, यह एक पक्षी है, यह एक सांप है, या फिर यह एक मेलवेयर है। ठीक, तो ये देखा जाए तो आपके चर्चा में रहा है डस्टी डस्टी ट्रेटाका। तो डस्टी ट्रेटाका क्या है, इस पर बात कर लेते हैं। डस्टी ट्रेटा ट्रेटाका की बात करें तो किससे संबंधित है, याद रखिएगा ये जो आपका विकल्प बी है यानी कि पक्षी है। ये ये क्या है दोस्त, यह एक पक्षी है डस्टी ट्रेटाका, नाम लिख लीजिएगा। ये क्या है दोस्त, एक पक्षी है। ऐसे नाम पूछेगा आपसे कौन, यूपीएससी, और विकल्प इतने करीब बनाएगा कि आपको लगेगा ही लगेगा कि यार ये क्या है, ये कुछ न कुछ ऐसी ही चीज है जो आप गलत करके आओगे ही आओगे। आपके दिमाग से खेलती हैं चीजें, ठीक, आयोग आपके दिमाग से खेलता है, वो भी जानता है आपके दिमाग का स्तर क्या है। ठीक, चलिए बात करते हैं किसकी दोस्त, जी हाँ बी की बात करते हैं। गुड मॉर्निंग सभी को, गुड मॉर्निंग। तो पक्षी है ये, डस्टी टेटाका की बात करें, ये है आपका डस्टी टेटाका। जी हाँ, डस्टी टेटाका खूबसूरत पक्षी है। और देखा जाए कहाँ, मेडागास्कर में। जी हाँ, मेडागास्कर में जंगलों में रहता है। इसे आखिरी बार कब देखा गया था, 1999, 1999 में। जी हाँ, अब देखा जाए तो अब यह सर्च फॉर लास्ट बर्ड द्वारा शीर्ष 10 सर्वाधिक वांछित प्रजातियों में से एक है। यानी कि कहा जाए सर्च फॉर लास्ट बर्ड द्वारा 10 सर्वाधिक वांछित प्रजातियों में से एक है, यानी कि इनके संरक्षण की बात या फिर कहा जाए इनके खोजे जाने की बात, डस्टी डस्टी टेटाका की बात।
अब देखा जाए दोस्त तो हाल ही में दूरस्थ स्थानों पर इनकी खोज की गई है। जी हाँ, इनकी खोज की गई है हाल ही में दूर स्थानों पर, कहाँ? मेडागास्कर में। ठीक है दोस्त, मेडागास्कर में। अब मेडागास्कर आप देखा जाए तो कुछ बच्चे ऐसे होंगे जो मुझसे पहले भी पढ़ चुके हैं। मेडागास्कर के बारे में मैंने बहुत सारी चीज़ें आपको बताई हैं, समझाई भी हैं। तो मेडागास्कर क्या है? वह एक अलग ही दुनिया है। वहाँ पे जो पौधे हैं, उनकी जो प्रजातियाँ हैं, वहाँ पर पाए जाने वाले जो पक्षी हैं, वहाँ पर पाए जाने वाले जो जीव हैं, वो पृथ्वी के जो अन्य जीव हैं उनसे डिफरेंट हैं। ठीक, उनसे डिफरेंट हैं। अगर मेडागास्कर पे आप जाते हो तो ऐसा लगेगा कि आप कहीं किसी दूसरे ग्रह पर पहुंच गए हो। ठीक, तो मेडागास्कर के बारे में सर्च करिएगा, मेडागास्कर के जाने के बारे में जानने का प्रयास कीजिएगा। वहां पर देखा जाए दोस्तों किसके जंगल है, वहां पर पत्थरों के भी जंगल हैं। ठीक, तो काफी खूबसूरत जगह है, आप भी एक्सप्लोर करिएगा मेडागास्कर के बारे में। लेकिन ऐसी चीजें आती हैं आपके लिए तो इन सब चीजों पर आपको ध्यान देना है। चलिए, हाल ही में चर्चा में रही समुद्री तितलियां किस प्रजाति के उपवर्ग से संबंधित हैं? सिंपल सा प्रश्न है। हाल ही में चर्चा में रही समुद्री तितलियां किस प्रजाति के उपवर्ग से संबंधित हैं? ए तितली, बी घोंघा, सी मछली, डी कछुआ। ये चार विकल्प हैं आपके सामने। अब इन चार विकल्पों में आपको बताना है कि समुद्री तितलियां किस प्रजाति के उपवर्ग से संबंधित हैं। तो ये जो समुद्री तितलियां हैं जिनको हम सी बटरफ्लाई बोलते हैं, तो सी बटरफ्लाई किस उपवर्ग में आती हैं? तो सी बटरफ्लाई, अब यहां पर देखा जाए आपके सामने विकल्प है ए तितली, बी घोंघा, सी मछली, डी कछुआ। तो यहां पर विकल्प आपका क्या होगा? जी हां, तो बी विकल्प होगा आपका। ये जो हमारा समुद्री तितलियां हैं या फिर कहा जाए सी बटरफ्लाईज हैं, ये घोंघे के अंतर्गत आती हैं। उपवर्ग घोंघा की बात करें, जी हाँ, स्नेल की बात करिए, घोंघे की बात, तो ये दिखती ऐसी हैं दोस्त, याद रखिएगा, ये दिखती ऐसी हैं, सी बटरफ्लाई हैं। यह समुद्री घोंघे का एक उपसमूह है, याद रखिएगा। छोटे जीव होते हैं, समुद्री पारिस्थितिकी तंत्र में एक बड़ी भूमिका निभाते हैं। ये देखा जाए दोस्त तो यह देखा जाए सबसे छोटी प्रजातियां जलवायु परिवर्तन के प्रति क्या हैं, बेहद संवेदनशील है, यानी कि ये क्या है, ये आपकी एक इंडिकेटर स्पीसीज हैं। याद रखिएगा, ये क्या है, इंडिकेटर स्पीसीज हैं आपकी। और वहीं बात करें तो ये जो आपके समंदर, जी हाँ, जो हमारे महासागर गर्म हो रहे हैं, इनका जो तापमान बढ़ रहा है, तो इनके चलते इनकी संख्या में क्या है दोस्त, इनकी संख्या में कमी देखी जा रही है। ठीक, इनकी संख्या में कमी देखी जा रही है। क्यों? तापमान बढ़ने से ये क्या हो रहे हैं दोस्त, इनकी आबादी कम हो रही है। अब देखा जाए दोस्त, इनके जो शेल होते हैं, जी हाँ, इनके जो खोल होते हैं, याद रखिएगा, इनके जो खोल होते हैं वो भी क्या होते हैं, पारदर्शी होते हैं। ठीक, इनके जो खोल होते हैं वो भी क्या होते हैं, पारदर्शी होते हैं। यानी कि ये जो आपकी सी बटरफ्लाइज हैं, एक तो खुद पारदर्शी होती हैं, इनके जो खोल होते हैं वो भी क्या होते हैं, वो भी पारदर्शी होते हैं, बहुत खूबसूरत जीव हैं। और ये क्या है, इंडिकेटर स्पीसीज हैं। तो बढ़ते तापमान के चलते ये क्या है दोस्त, ये देखा जाए इनकी संख्या कम होती जा रही है, इनकी संख्या बहुत कम होती जा रही है। जी हाँ, जैसे जैसे समुद्र में क्या हो रहा है, तापमान बढ़ रहा है, ठीक, तापमान की वृद्धि हो रही है। उसके अलावा समुद्र में कार्बन डाइऑक्साइड की जो मात्रा है वो क्या है दोस्त, वो बढ़ रही है। इससे क्या होगा, इससे देखा जाए तो इनकी जो प्रजातियां हैं या फिर कहा जाए खुद ये संकट में है। जी हाँ, और इनका जो खोल होता है, जो सेल होती है, बढ़ते तापमान के चलते, बढ़ते देखा जाए कार्बन डाइऑक्साइड के चलते यहां पर क्या हो रहा है, समुद्र का पानी अम्लीय हो रहा है। जी दोस्त, अम्लीय हो रहा है। तो ऐसे में इनकी जो खोल है वो क्या हो जा रही है, वह टूट जा रही है। जी हाँ, वह टूट जा रही है या फिर कहा जाए भंगूर हो जा रही है। ठीक दोस्त, भंगूर हो जा रही है, यानी कि कहा जाए टूटने और भंगूर होने में अंतर होता है। टूटने का मतलब कई टुकड़ों में विभाजित होना, भंगूर होने का मतलब होता है कि वह अपने आप में क्या हो जाए, ऐसी अवस्था में पहुंच जाए कि हल्का सा भी धक्का या फिर कहा जाए एक टच उसको क्या कर सकता है, बिखेर सकता है। ठीक, तो यहां पर क्या है दोस्त, यहां पर देखा जाए तो ये इनके जो खोल हैं समुद्री अम्लीकरण के चलते क्या हो रहे हैं, पानी में घुल जा रहे हैं। ठीक दोस्त, पानी में घुल जा रहे हैं और इसीलिए ये क्या है दोस्त, इसीलिए ये खतरे में है। ठीक दोस्त, इसीलिए क्या है दोस्त, ये खतरे में है आपकी समुद्री तितलियां। आगे चलते हैं, आगे बात करते हैं, आगे बात करते हैं दोस्त। जी हाँ बिल्कुल आगे बात करते हैं, चलिए कोई बात नहीं। ब्लैक नेक्ड क्रेन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। आइए विचार करते हैं ब्लैक नेक्ड क्रेन के बारे में। जी हाँ, यह तिब्बती पठार के लिए स्थानिक है और आईयूसीएन की रेड लिस्ट में गंभीर रूप से लुप्तप्राय के रूप में सूचीबद्ध है। ठीक, थोड़े से अच्छे प्रश्न भी आने चाहिए आपके लिए। यहां पर स्योकार वेटलैंड कॉम्प्लेक्स इनके लिए एक महत्वपूर्ण चारागाह और प्रजनन स्थल है। दूसरा, ब्लैक नेक्ड क्रेन सर्दियों और गर्मियों के बीच प्रवास करने वाली एकमात्र क्रेन की प्रजाति है। अब यहां पर देखा जाए तो कितने कथन सही हैं आपसे पूछा गया है, तीन कथन दिए गए हैं। और सबसे पहले अगर आपने ब्लैक नेक्ड क्रेन के बारे में पढ़ रखा होगा तो ये देखा जाए दोस्तों आपके लिए बहुत आसान सा प्रश्न है। ये अभी हाल फिलहाल में कहां देखे गए थे, तिब्बत के पठार पर देखे गए थे या कहा जाए तिब्बत के इलाके में देखे गए थे। और ये क्या करते हैं, इनकी खासियत होती है, यह एक ही जगह पर क्या करते हैं, घोंसला बनाते हैं। जी हाँ, यह एक ही जगह पर क्या करते हैं, एक ही जगह पर घोंसला बनाते हैं। ठीक, एक ही जगह पर क्या करते हैं, घोंसला बनाते हैं। और ये क्या करते हैं, प्रवास करते हैं।
ठीक दोस्त, ये प्रवास करते हैं और ये तिब्बत पठार के स्थानिक नहीं हैं, ये आपके तिब्बत के पठार पे तो पाए ही पाए जाते हैं। साथ साथ देखा जाए यह एशिया के अन्य भागों में, जी हाँ, एशिया के अन्य भागों में भी पाए जाते हैं। और आईयूसीएन की रेड लिस्ट में गंभीर रूप से लुप्तप्राय, यानी कि कहा जाए आईयूसीएन की रेड लिस्ट में इनको क्या रखा गया है, क्रिटिकली इंडेंजर्ड की बात कर रहा है, तो नहीं दोस्त, ये आपके इंडेंजर्ड की श्रेणी में है। तो पहले से ही आपका जो पहला कथन है वो क्या है दोस्त, वो गलत हो जा रहा है। और ऐसे में तो ये आपका देखा जाए दोस्त तो ये प्रजनन स्थल की बात करें, स्योकार वेटलैंड कॉम्प्लेक्स इनके लिए महत्वपूर्ण चारागाह और प्रजनन स्थल है। तो जी हाँ दोस्त, दूसरा कथन सही है। तीसरा कथन की बात करें तो ये सर्दियों और गर्मियों के बीच प्रवास करने वाली एकमात्र क्रेन की प्रजाति है। तो जी हाँ दोस्त, ये भी कथन आपका सही है, इसलिए विकल्प बी क्या होगा, सही होगा आपके लिए। जी हाँ, विकल्प बी ब्लैक नेक्ड क्रेन की बात हो रही है, ब्लैक नेक्ड सारस की बात हो रही है, ब्लैक नेक्ड सारस की बात हो रही है। ये रहा आपका ब्लैक नेक्ड सारस, ठीक, बिल्कुल ब्लैक नेक्ड सारस रहा। चलें आगे, तो ये क्या है दोस्त, ये पहाड़ों में रहने वाली एकमात्र, ये याद रखिएगा, सारस की प्रजाति है। ठीक, तो ब्लैक नेक्ड जो सारस है ये क्या है दोस्त, यह पहाड़ों में रहने वाली एकमात्र सारस की प्रजाति है। याद रखिएगा, पहाड़ों में रहने वाली यह एकमात्र सारस की प्रजाति है। ठीक, अब देखा जाए तो यह तिब्बती पठार के सुदूर क्षेत्रों में निवास करती है और यह क्या करती है दोस्त, सर्दियों और गर्मियों के बीच प्रवास करने वाली एकमात्र क्रेन की प्रजाति है। सर्दियों और गर्मियों में क्या करती है, यह प्रवास करती है। हिमालय पर्वत साथ साथ मध्य चीन, उत्तरी भारत के कुछ हिस्से शामिल हैं इसकी ब्रीडिंग रेंज में। तो यह केवल तिब्बत तक सीमित नहीं है, यह आपके भारत या आपके चाइना और हिमालय के पर्वतीय क्षेत्रों तक क्या है दोस्त, इसकी देखा जाए ब्रीडिंग रेंज है, या फिर कहा जाए इसकी ये स्थानिक कहाँ का है, तिब्बत का नहीं है, ये आपके एशिया का भी है। ठीक, तो इनके हम बात कर लेते हैं किसकी, यह हमारे दोस्त भूटान की बात कर लें या फिर कहा जाए अरुणाचल प्रदेश में केवल सर्दियों के दौरान देखे जाते हैं। ठीक, अरुणाचल प्रदेश में यह तीन क्षेत्रों में देखे जाते हैं। पश्चिमी कामेंग जिले में यहाँ पर संगाती, संगति घाटी है, तवांग जिले में जेमीथांग है, तवांग जिले में के चुंग घाटी में। जी हाँ, खतरे की बात करें, खतरे कुत्तों द्वारा, जी हाँ, कुत्तों द्वारा इनके जो अंडे हैं उनको नुकसान पहुंचाया जाता है, यानी उनके अंडे खा लिए जाते हैं कुत्तों द्वारा। जैव विविधता की बात करें, आर्द्रभूमियों पर मानव का बढ़ता दबाव, आर्द्रभूमियों में रहते हैं, तो ये जो आर्द्रभूमियां हैं उन पर मानव क्या कर रहा है, दिन ब दिन कब्जा करता जा रहा है। ऐसे में ये जो जीव जंतु है उनके लिए आवास या फिर कहा जाए इनके लिए जो होम रेंज है वो क्या है दोस्त, वो कम होती जा रही है। जी हाँ, वो कम होती जा रही है। अब बात करें किसकी, आईयूसीएन की बात करें तो आईयूसीएन की रेड लिस्ट में इसको कहाँ रखा गया है, इसको इंडेंजर्ड की सूची में रखा गया है। याद रखिएगा, इसको इंडेंजर्ड की सूची में रखा गया। वहीं वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 की बात करें तो इसको अनुसूची किस में रखा गया है दोस्त, इसको अनुसूची एक में रखा गया है। और वहीं साइट्स की बात करें, जी हाँ, तो साइट्स की अनुसूची एक में इनको रखा गया है। जी हाँ, तो हाईली प्रोटेक्टेड है, याद रखिएगा, हाईली प्रोटेक्टेड है। अब चलते हैं अपने अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न की बात करें, अगले प्रश्न पे देखा जाए तो आपने पढ़ रखा है इसको, आसान है आपके लिए जवाब देना। हाल ही में नई देखी गई रोटोरुआ झील निम्नलिखित में से किस देश में स्थित है? जी हां, हाल ही में नई देखी गई रोटोरुआ झील निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में या किस देश में स्थित है? A New Zealand, B Iceland, C Iran, D Australia. ये चार आपके विकल्प हैं। अब चार विकल्पों में आपको बताना है कि रोटोरुआ झील हाल ही में जो देखा गया, हाल ही में जो चर्चा में रहा, निम्नलिखित में से किस देश से संबंधित है या किस देश में स्थित है? ये बहुत सी सिंपल, बहुत ही सिंपल सा प्रश्न है आपके लिए। जी हाँ, बिल्कुल, कुछ बच्चे सही बता रहे हैं। तो ऐसे में न्यूजीलैंड, जी हाँ, न्यूजीलैंड की बात आई थी, हाइड्रोथर्मल सिस्टम की बात हुई थी। जी हाँ, किसकी बात हुई थी? हाइड्रोथर्मल सिस्टम, ठीक, हाइड्रोथर्मल सिस्टम की बात हुई थी। तो ये जो आपकी कौन सी रोटोरुआ झील है, यह कहां? यह एक ज्वालामुखी के क्रेटर में स्थित है। जी हाँ, ज्वालामुखी के क्रेटर में स्थित है और इसमें हाइड्रोथर्मल सिस्टम क्या है, एक्टिवेट है। जी हाँ, एक्टिवेट क्या है दोस्त? Hydrothermal system. और ये झील में क्या है दोस्त, झील में देखा जाए तो ये झील का जो पानी है वो गर्म है। और हाइड्रोथर्मल सिस्टम की बात करें तो ये अक्सर कहाँ होते हैं? अक्सर महाद्वीपों के किनारों पर होते हैं, या फिर कहा जाए उनकी जो दरारें होती हैं वहाँ, मध्य सागरी जो कटक होते हैं वहाँ पर सर्वाधिक पाए जाते हैं। और देखा जाए जहाँ गर्म प्रवाह के क्षेत्र होते हैं, खास करके ज्वालामुखी के, वहाँ पाए जाते हैं आपके ये हाइड्रोथर्मल सिस्टम। और ऐसे में इनका जो तापमान होता है वह 350 डिग्री सेल्सियस से लेके लगभग 450 डिग्री, सॉरी 400 डिग्री सेल्सियस तक इनका तापमान होता है। जी हाँ, आगे बात करें, चलिए अगली बात करते हैं। ये देखा जाए दोस्त रोटोरुआ झील थी, रोटोरुआ झील, और देखा जाए सल्फर के कारण इसका क्या है, पानी का रंग जो है वो लगातार क्या करता है दोस्त, कभी हरा कभी लाल बदलता रहता है। ठीक, चलिए अब बात करते हैं किसकी, बात करते हैं अपने अगले प्रश्न पर।
न्योरा वैली नेशनल पार्क के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। तो यहां पर देखा जाए, यहां पर आपके कुछ कथन दिए गए हैं। कथन किसके संदर्भ में है? न्योरा वैली के। न्योरा वैली के संदर्भ में आपको क्या करना है? विचार करना है। न्योरा वैली नेशनल पार्क के संबंध में विचार करना है। आइए, पहला कथन, Neora valley national park Nepal में स्थित है। दूसरा, यह अपने ऊबड़ खाबड़ और दुर्गम इलाकों के लिए जाना जाता है। तीसरा, यह पार्क लाल पांडा का घर है। नेवरा वैली नेशनल पार्क लाल पांडा का घर है। ठीक, तो लाल पांडा कल भी आया था क्वेश्चन। तो उपरोक्त में से कितने कथन सही हैं आपको बताना है। तो देखा जाए दोस्तों, ये जो नेवरा वैली नेशनल पार्क है ये कहाँ है? ये देखा जाए दोस्तों आपके कहाँ, पश्चिम बंगाल में है, न कि आपके नेपाल में। जी हाँ, ये पश्चिम बंगाल में है, न कि नेपाल में। तो पहला जो आपका कथन है दोस्त वो क्या है? गलत है। ये कहाँ स्थित है? ये आपके पश्चिम बंगाल में है। जी हाँ, पश्चिम बंगाल में है। अब देखा जाए तो अपने ऊबड़ खाबड़ और दुर्गम इलाकों के लिए जाना जाता है, तो जी हाँ, और यहाँ पर लाल पांडा का घर भी है। तो जी हाँ, रेड पांडा क्या है दोस्त? रेड पांडा यहाँ पर पाया जाता है। ठीक दोस्त, रेड पांडा पाया जाता है, रेड पांडा पाया जाता है। तो केवल और केवल दो विकल्प क्या होंगे? सही होंगे यहां पर। ठीक, केवल केवल दो विकल्प यहां पर सही होंगे आपके। अब देखा जाए तो इनसे भी क्या है, बहुत सारी चीजें निकल कर आती हैं आपके लिए। जी हाँ, बहुत सारी चीजें निकल कर आती हैं आपके लिए। तो ये जो, जी हाँ, न्योरा वैली की बात कर लें तो ये पश्चिम बंगाल की पहाड़ियों में न्योरा वैली नेशनल पार्क में ट्रैप कैमरे द्वारा ली गई एक हालिया छवि ने क्या किया है, समुद्र तल से 10,590 फीट की ऊंचाई पर रॉयल बंगाल टाइगर की उपस्थिति की पुष्टि की गई है। और अक्सर इतने ऊंचाई पर बाघ आपके नहीं देखे जाते। जी हाँ, अक्सर इतनी ऊंचाई पर बाघ आपके नहीं देखे जाते। ठीक, अब देखा जाए तो ये जो पश्चिम बंगाल का कलिम्पोंग जिला है, जी हाँ, कलिम्पोंग देखा जाए बहुत खूबसूरत जगह है। और कहा जाए तो अगर जिसे मैं मानता हूं अगर दुनिया का स्वर्ग है, क्या जम्मू कश्मीर तो अल्टीमेटली है ही भाई, उसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन कालिम्पोंग भी क्या है, बहुत खूबसूरत जगह है। यहाँ पर जाने का प्रयास कीजिएगा आप लोग। तो यहाँ पर नेवरा वैली में, हाँ, स्थापना कब की गई थी? नेवरा वैली नेशनल पार्क की स्थापना 1986 में की गई थी। और देखा जाए दोस्त, यह विभिन्न वनस्पतियों और जीवों के साथ एक समृद्ध जैविक क्षेत्र है। यह लाल रेड पांडा का भी घर है। जी हाँ, लाल पांडा का भी घर है। दुर्गम इलाके हैं। और देखा जाए, जी हाँ, दुर्गम इलाके हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें रेड पांडा की, जी हाँ, रेड पांडा की बात करें तो सिक्किम का कल जो है आप लोगों ने आ, शायद मेरी गलती थी, मैंने ये जो है सही नहीं किया था उसको।
तो मेघालय का नहीं था, सिक्किम का राजकीय पशु था दोस्त, याद रखिएगा, वो सिक्किम का राजकीय पशु था, मेघालय का नहीं था, ठीक, याद रखिएगा, सिक्किम का राजकीय पशु था, ठीक, हो जाती है चीजें। अब देखा जाए तो हम बात किसकी कर रहे हैं, रेड पैंडा की बात कर रहे हैं, लाल पैंडा की बात कर रहे हैं। रेड पैंडा की बात करें तो हम यहां पर क्या करेंगे, किसी जीव की अगर बात आती है तो संरक्षण की स्थिति उसको ज्ञात कीजिएगा। आयुष्यन की बात, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट की बात और वहीं साइट्स की बात करिए, ठीक दोस्त। तो ये विभिन्न विभिन्न संस्थाएं हैं या फिर कहा जाए विभिन्न विभिन्न आपका देखा जाए संरक्षण के प्रयास किए गए हैं। तो International Union for Conservation of Nature की बात करें तो आयुष्यन की रेड लिस्ट में इनको कहां रखा गया है, इनको रखा गया है इंडेंजर्ड की सूची में, यानी कि ये क्या है दोस्त, ये संकटापन्न है। वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 की बात करें तो उसकी अनुसूची एक में, साइट्स के परिशिष्ट एक में इनको रखा गया है, ठीक। अब ये कहां कहां पाए जाते हैं ये भी याद रखिएगा, कंचनजंगा, नेवरा वैली, साथ साथ देखा जाए किसकी हम बात करते हैं, हम बात करते हैं आपके नामदफा, जी हाँ, नामदफा नेशनल पार्क की बात करते हैं, सिंगालीला नेशनल पार्क जो आपके पश्चिम बंगाल में ही है, जी हाँ, सिंगालीला नेशनल पार्क और नेवरा वैली, जी हाँ, यहां पर आपके ये क्या है दोस्त, ये आपका कहाँ है दोस्त, ये आपका नेवरा वैली नेशनल पार्क, और साथ साथ देखा जाए कौन सा दोस्त, सिंगालीला, सिंगालीला नेशनल पार्क ये कहाँ है आपका, ये आपका पश्चिम बंगाल में है, याद रखिएगा, ये आपके कहाँ, पश्चिम बंगाल में है, पश्चिम बंगाल में, ठीक। अब रेड पैंडा की बात आई है तो जाइंट पैंडा का भी ये देख लीजिएगा, ठीक दोस्त, जायंट पैंडा का भी देख लीजिएगा। जायंट पैंडा की बात करें तो जायंट पैंडा, तो जायंट पैंडा हमारे आयुसीएन की रेड लिस्ट में कहां शामिल किया गया है, आयुसीएन की जो रेड लिस्ट है उसमें देखा जाए तो सुभेद्य की श्रेणी में शामिल किया गया है, जी हाँ, और साइट्स की परिशिष्ट एक में उसको रखा गया है, जी हाँ, साइट्स की परिशिष्ट एक में रखा गया है। और किसकी सूची में देखा जाए आयुसीएन की रेड लिस्ट में ये सुभेद की श्रेणी में शामिल किया गया है। और भारत में देखा जाए दोस्त तो रे, रेड पैंडा और चीनी पैंडा, ठीक दोस्त, रेड पैंडा और चीनी पैंडा दोनों पाए जाते हैं, ठीक, याद रखिएगा, रेड पैंडा और चीनी पैंडा, चाइनीज पैंडा दोनों पाए जाते हैं, ठीक, रेड पैंडा और चाइनीज पैंडा दोनों पाए जाते हैं, ठीक। चलें आगे, आगे चलते हैं अगले प्रश्न पर। ग्लोबल मरकरी पार्टनरशिप के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। आइए अब करते हैं विचार, यानी कि कहा जाए आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण, बहुत ही महत्वपूर्ण इस बार के लिए क्वेश्चन, यानी कि आपके लिए इस बार के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा, किसके लिए, यूपीएससी और साथ ही साथ यूपीपीएससी के लिए।
ये क्या है दोस्त, ये आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। ठीक, इसकी स्थापना 2005 में संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम द्वारा की गई थी। दूसरा, यह न्यूनतम विकसित देशों को मिनीमाटा कन्वेंशन को लागू करने के लिए वित्तीय अनुदान प्रदान करता है। तीसरा, पारा कई घरेलू उत्पादों जैसे बैटरी, लाइट बल्ब और यहां तक कि काजल में भी क्या है, मौजूद होता है। ऊपर दिए गए कथनों में से कितने कथन सही हैं? पारे की बात हो रही है, मरकरी की बात हो रही है। मरकरी संबंधित एक देखा जाए दोस्त क्या है, एक पार्टनरशिप है, ग्लोबल मरकरी पार्टनरशिप, इसके बारे में बताना है आपको। तो देखा जाए तो इन सब चीजों के बारे में अगर बात करें, ठीक, चलिए सी की सी विकल्प आप लोग कर रहे हैं, सी। चलिए सभी तीनों की बात हो रही है तो नहीं दोस्त, हम बात करते हैं किसकी, हम बात करते हैं, पहले तो आपको उत्तर बता दें तो यहां पर आपका देखा जाए सिर्फ दो, यानी कि कहा जाए केवल और केवल दो विकल्प सही हैं, पहला और तीसरा। तो ये जो आपका ग्लोबल मरकरी पार्टनरशिप है, याद रखिएगा, यह आपके मिनीमाता कन्वेंशन को लागू करने के लिए कोई वित्तीय अनुदान प्रदान नहीं करता, याद रखिएगा, कोई वित्तीय अनुदान प्रदान नहीं करता यह, ठीक, याद रखिएगा, कोई वित्तीय अनुदान प्रदान नहीं करता, ठीक, बिल्कुल कोई वित्तीय अनुदान प्रदान नहीं करता। चलें आगे, आगे बात करते हैं, इस पर थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं। आइए, तो ग्लोबल मरकरी पार्टनरशिप की बात करें, ठीक, तो ये देखा जाए दोस्त, इसका उद्देश्य क्या है भाई, जो पारा बढ़ रहा है लगातार, कहां, आपके वायुमंडल में, आपके जल में, इन सब से निपटने के लिए देखा जाए लाया गया क्या, ग्लोबल मरकरी पार्टनरशिप, याद रखिएगा दोस्त। तो यहां पर केवल स्थल पर ही नहीं, समुद्री स्तनधारियों को प्रभावित करने वाले बढ़ते पारे के स्तर को क्या कर रहे हैं दोस्त, उसके बारे में चिंता जताई गई है, ठीक। अब देखा जाए दोस्त, इसका उद्देश्य क्या है, ग्लोबल मरकरी जो पार्टनरशिप है इसका उद्देश्य क्या है, मानव स्वास्थ्य और पर्यावरण को हवा, पानी, भूमि में पारे के उत्सर्जन से बचाना है। जी हाँ, और देखा जाए दोस्त तो यह किसका कार्यक्रम है, यूएनईपी का है, याद रखिएगा यूएनईपी का कार्यक्रम है। जी हाँ, यूएनईपी का कार्यक्रम है, ये याद रखिएगा यूएनईपी का कार्यक्रम है, ठीक। अब आगे बात करें तो जी हाँ, इसके अंतर्गत बात करें तो यहां पर सरकारें होंगी, अंतर सरकारी जो संगठन है वो होंगे, गैर सरकारी जो संगठन है वो होंगे, निजी क्षेत्र शामिल होगा, शिक्षा जगत और साथ साथ देखा जाए वैज्ञानिक समुदाय, ठीक दोस्त, ये क्या होंगे, ये इसके अंतर्गत हितधारक होंगे, या फिर कहा जाए शेयर होल्डर्स होंगे, या फिर कहा जाए इन सबको शामिल किया जाएगा इस पार्टनरशिप में।
भाई सबका तो योगदान है, शिक्षा जो संस्थान है या फिर कहा जाए शिक्षा जो जगत है उसका भी तो योगदान है। वो अवेयर कराएगा, वो बताएगा कि भाई पारे का उपयोग कहाँ कहाँ हो सकता है, किस किस वे में हो सकता है, या फिर कहा जाए पारा कहाँ कहाँ प्राप्त होगा और कैसे आपको बचना है। वहीं वैज्ञानिक क्या करेंगे, वैज्ञानिक समुदाय देखा जाए दोस्त वो आपके वायुमंडल से, जल से पारे के निदान के लिए देखा जाए दोस्त क्या करेंगे, उपाय बताएंगे, सुझाएंगे। संगठन, गैर सरकारी संस्थान, सरकारी अस्पताल और अंतर सरकारी संगठन, सरकारें, ये क्या करेंगी, हम कोलैबोरेट करके क्या करेंगे, पारे को समाप्त करने का प्रयास करेंगे। जी हाँ, पारे को समाप्त करने का प्रयास करेंगे। अब ये जो ग्लोबल मरकरी पार्टनरशिप के तहत कोई वित्तीय अनुदान प्रदान नहीं किया जाता, याद रखिएगा। अब इस साझेदारी की शुरुआत कब हुई थी? 2005 में UNEP governing council global ministerial environmental forum के 23वें सत्र में, याद रखिएगा 2005 से शुरू हुआ था। किसके द्वारा? यूएनईपी द्वारा, यूनाइटेड नेशन एनवायरमेंट प्रोग्राम द्वारा। जी हाँ, यूनाइटेड नेशन एनवायरमेंट प्रोग्राम द्वारा, mercury from oil and gas. तो यहां पर देखा जाए दोस्तों, यहां पर कई सारे क्षेत्र शामिल किए गए हैं इसमें। जी हाँ, ऐसे 8 क्षेत्र जहां पर पारे की अधिकता होती है या फिर कहा जाए पारे, पारा जहां पर प्राप्त होता है आपका। जी हाँ, ऐसे क्षेत्र जहां पर पारा जो है आपका प्राप्त होता है। ठीक, चलिए चलिए आगे बात करते हैं। हाल ही में चर्चा में रहा काफू या फिर कहा जाए काफ्यू नेशनल पार्क किस देश में स्थित है? काफू या काफ्यू नेशनल पार्क किस देश में स्थित है? दोस्त, काफू या काफू नेशनल पार्क किस देश में स्थित है? काफू नेशनल पार्क, आसान सा प्रश्न है। काफू नेशनल पार्क कहां पे पाया गया है आपका? सिंपल सी बात है दोस्त, ये आपका कहां है दोस्त? ये आपका जाम्बिया में है। जी हां, कहां है? जाम्बिया में है आपका काफू नेशनल पार्क। जी हां, काफू नेशनल पार्क की बात अब देखा जाए तो इस चर्चा में क्यों रहा है, याद रखिएगा। काफू नेशनल पार्क की बात करें, ये आपकी कहां है? जाम्बिया में है। अफ्रीका का तीसरा सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान है। ठीक, कि भाई यहां पर 50 वर्षों के अवैध शिकार के बाद इस क्षेत्र में शेर और तेंदुओं की आबादी में क्या देखी गई है? वृद्धि देखी गई है। जी हां, तो खुशी की बात है। तो काफू नेशनल पार्क की बात करें तो यहां पर लगातार क्या होते हैं, अफ्रीका किसके लिए जाना जाता है? अफ्रीका लगातार आपके गैंडे के शिकार के लिए, हाथियों के शिकार के लिए, लायंस के शिकार के लिए। ठीक, इनके अलावा देखा जाए तो अवैध तस्करी जो होती है इनके अंगों की, उसके लिए भी लेकिन वर्तमान समय की बात करें तो शिकार के बावजूद 50 वर्षों के अवैध शिकार के बाद भी शेर और तेंदुए की जो आबादी है उसमें क्या देखी गई है, वृद्धि देखी गई है। ठीक, तो यहां पर तेंदुओं का घनत्व 3 गुना बढ़ गया है। जी हाँ, तेंदुए का जो घनत्व था वह 3 गुना बढ़ गया है। 2019 में लगभग 1.5 तेंदुओं से बढ़कर 2022 में प्रति 100 वर्ग किलोमीटर में 4.4 तेंदुआ तक देखे गए हैं। और यह 4 वर्षों तक कठोर अवैध शिकार विरोधी अभियानों के कारण था, यानी कि लगातार जो अवैध शिकार के लिए देखा जाए लोग क्या कर रहे हैं, जागरूकता कार्यक्रम चला रहे हैं, अवैध शिकार को रोकने का प्रयास कर रहे हैं। सरकारें, संस्थाएं, लोग, स्थानीय लोग भी क्या हैं इसमें शामिल हैं, यानी कि इस शिकार को रोकने के लिए प्रयास कर रहे हैं। तो इनके अथक प्रयासों के चलते यह वृद्धि देखी गई है। कहां? काफू नेशनल पार्क जाम्बिया में। जी हाँ, काफू नेशनल पार्क जाम्बिया की बात कर रहे हैं। ठीक, काफू नेशनल पार्क जाम्बिया की बात कर रहे हैं। आइए बात करते हैं किसकी, बात करते हैं अपने अगले प्रश्न की। हाल ही में किस देश ने सस्टेनेबल ग्रीन एयरपोर्ट्स मिशन जारी किया? आपके सामने एक छोटा सा प्रश्न है भाई, पूछ रहा है कि किस देश ने सस्टेनेबल ग्रीन एयरपोर्ट्स मिशन जारी किया है। सस्टेनेबल ग्रीन एयरपोर्ट मिशन की बात करें, जी हां, सस्टेनेबल ग्रीन एयरपोर्ट मिशन किस देश ने जारी किया है? विकल्प आपके सामने है भारत, श्रीलंका, पाकिस्तान और भूटान। ठीक, भारत, श्रीलंका, पाकिस्तान और भूटान, इनमें से किस देश ने सस्टेनेबल ग्रीन एयरपोर्ट मिशन जारी किया है? जी हां, तो ध्यान से बहुत सोच समझ के उत्तर बताइएगा आप लोग। अच्छा जी, सभी का उत्तर इंडिया आ रहा है। चलिए मान लेते हैं इंडिया। तो जी हाँ दोस्त, सस्टेनेबल ग्रीन एयरपोर्ट मिशन की बात करें तो इसको किसने जारी किया है दोस्त? देखा जाए इस जारी किया है भारत ने। जी हाँ, भारत ने, एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया की बात करते हैं। ठीक, आइए बात करते हैं किस पे, सुगम पर बात करते हैं। Sustainable green airport mission of airport authority of India. ठीक दोस्त, तो यहां पर देखा जाए विश्व पर्यावरण दिवस पर भारतीय हवाई अड्डा प्राधिकरण एयरपोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने क्या किया दोस्त, सस्टेनेबल ग्रीन एयरपोर्ट मिशन नामक एक प्रकाशन का अनावरण किया है। और यह पुस्तिका कोप 26 में भारत के प्रधानमंत्री द्वारा घोषित पंचामृत लक्ष्यों के अनुरूप है। जी हाँ, उसका पालन करने के लिए, पंचामृत के जो लक्ष्य हैं उसका पालन करने के लिए देखा जाए तो ये जो आपका प्रकाशन है वह लाया गया है। यानी कि हमें क्या करना है, ए आई, ए, ए आई क्या कर रहा है दोस्त, ये आपके कार्बन तटस्थ बनने पर प्रकाश डाल रहा है। जी हम क्या कर रहे हैं, कार्बन न्यूट्रल हो रहे हैं। जी हाँ, कार्बन तटस्थ यानी कि कहा जाए कार्बन न्यूट्रल बनने का प्रयास कर रहे हैं, या फिर कहा जाए प्रयास कर रहे हैं कार्बन न्यूट्रल देश के सारे हवाई अड्डों को बनाने के लिए।
ठीक, तो याद रखिएगा किसे जारी किया है। सुगम की बात कर लें, जी हाँ सुगम की बात कर लें, Sugam sustainable green airport mission, जी हाँ। अब इसके अलावा भी है क्या दोस्त, इसके अलावा भी कुछ चीजें हैं, याद रखिएगा। इसके अलावा भी जैसे सुगम की बात आ गई, या फिर कहा जाए सुगम पूछ सकता है आपसे, सुगम के अलावा और भी चीजें दे सकता है, जैसे सुगम पोर्टल की बात याद रखिएगा, ठीक दोस्त, सुगम पोर्टल की बात याद रखिएगा, सुगम पोर्टल है एक, ठीक दोस्त, जो पूरी तरह से क्या है, डिफरेंट है। तो सुगम पोर्टल किसके द्वारा लॉन्च किया गया है, याद रखिएगा। सुगम पोर्टल की बात करें तो यह CDSCO, जी हाँ, central drug standard control organisation, CDSO, CD, ठीक दोस्त, सेंट्रल ड्रग, देखा जाए दोस्त किसकी बात हो रही है, control standard organisation, central drug standard control organisation, CDSO, CDSCO नहीं, CDSCO है, central drug standard control organisation, ठीक दोस्त। तो ये, ये आपका एक सुगम पोर्टल है, वह लॉन्च किया गया है किसके द्वारा, CDSCO के द्वारा, यानी कि central drug standard control organisation द्वारा। किसके लिए, दवाओं के लिए, ठीक दोस्त, दवाओं के पंजीकरण के लिए, साथ साथ दवाओं के देखा जाए दोस्त नवीकरणीय पंजीकरण के लिए, यानी कि अगर कहा जाए किसके लिए, दवाओं की मान्यता प्राप्त करने के लिए, ठीक। और इसके अलावा एक आता है किसका दोस्त, इसके अलावा एक आता है बीमा सुगम, जी हाँ बीमा सुगम। तो आप बिल्कुल मत घबराइएगा, बीमा सुगम की बात आती है, ठीक, बीमा सुगम। तो हालांकि ये सब चीजें अलग-अलग हैं, ये आपके देखा जाए लाइफ इंश्योरेंस से संबंधित है, एक आपका दवाइयों से, एक आपका किससे संबंधित है, कार्बन न्यूट्रलिटी से। तो सुगम की बात हम करेंगे, जी हाँ सुगम की अगर हम बात करें तो जैसे हम विंग्स ऑफ चेंज की बात करते हैं, टैगलाइंस देते हैं हम लोग, तो विंग्स ऑफ चेंज की बात करते हैं, तो ये आपके sustainable green airport mission Sugam shaping a greener future की बात हो रही है। तो ये हिमाचल प्रदेश की बात हो रही है। हिमाचल प्रदेश की बात करें तो तीन एयरपोर्ट जिनमें आपका देखा जाए शिमला, कांगड़ा और कुल्लू मनाली एयरपोर्ट, तीन एयरपोर्ट शामिल किए गए हैं। कहां से, आपके हिमाचल प्रदेश से, जी हाँ हिमाचल प्रदेश से, जिनमें आपका शिमला, कांगड़ा और कुल्लू मनाली एयरपोर्ट है। और वहीं बात करें किसकी, वहीं बात करें अपने उड़ीसा की, उड़ीसा से दो आपके क्या हैं दोस्त एयरपोर्ट हैं। यहां पर बिल्कुल दोस्त, यहां पर आपका देखा जाए झारसुगुड़ा और देखा जाए भुवनेश्वर एयरपोर्ट, दो एयरपोर्ट है आपके कहां, उड़ीसा से। और साथ साथ देखा जाए आपके कहां, आपके देखा जाए कर्नाटका से तीन एयरपोर्ट हैं। जी हाँ, हुबली, साथ ही साथ देखा जाए मैसूरू और बेलगावी। जी हाँ, बेलगावी एयरपोर्ट है, हुबली है और देखा जाए मैसूरू एयरपोर्ट है, तीन एयरपोर्ट। तो ये क्या कर रहे हैं, ये देखा जाए विंग्स ऑफ एक्सचेंज की बात कर रहे हैं, यानी कि जो हमारा फ्यूचर है वह ग्रीन हो, यानी कि हम कार्बन न्यूट्रल जो हमारे एयरपोर्ट है उनको बनाने का प्रयास कर रहे हैं। तो शुरुआत किसके द्वारा की गई? तो एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के द्वारा। और देखा जाए वहीं किसकी बात करें, उत्तर प्रदेश की बात करें तो विंग्स ऑफ चेंज की बात करें अगर उत्तर प्रदेश की, तो उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक एयरपोर्ट हैं। जी हाँ, तो यहाँ किसकी बात हो रही है? गोरखपुर एयरपोर्ट की बात हो रही है, वाराणसी एयरपोर्ट की बात हो रही है, कानपुर एयरपोर्ट की बात हो रही है, आगरा एयरपोर्ट की बात हो रही है, Hindon airport, Bareilly airport, Kanpur airport, देखा जाए प्रयागराज एयरपोर्ट, कुशीनगर एयरपोर्ट और मेरठ एयरपोर्ट। तो यहां पर सभी जो एयरपोर्ट स्थापित हैं कहां, उत्तर प्रदेश में, इनको कार्बन न्यूट्रल बनाने का प्रयास किया जा रहा है, या फिर कहा जाए जी हाँ विंग्स ऑफ चेंज, यानी कि जो विंग्स है उसको चेंज कर रहे हैं, यानी कार्बन न्यूट्रल बनाने का प्रयास कर रहे हैं, यानी हवाई जहाजों के परिचालन से लेके वहां पर उपभोग की जाने वाली जो बिजली है उन तक को हम क्या करेंगे, कार्बन न्यूट्रल बनाएंगे। जी हाँ, उन तक को हम क्या करेंगे, कार्बन न्यूट्रल बनाएंगे। वहीं वेस्ट बंगाल की बात करें तो चार एयरपोर्ट हैं। कोलकाता एयरपोर्ट की बात करें, बिल्कुल दोस्त, आ, क्या है, बागडोगरा एयरपोर्ट की बात करें, बेहाला एयरपोर्ट की बात करें और कोच बिहार, कूच बिहार एयरपोर्ट की बात करें, तो ये चार एयरपोर्ट कहाँ, चार एयरपोर्ट आपके कोलकाता से हैं। और आगे देखें तो कोप जो 26 में हमने पंचामृत लिया था प्रधानमंत्री जी के आह्वान पर, प्रधानमंत्री जी ने क्या किया था, पंचामृत का आह्वान किया था, ठीक। तो पंचामृत की बात कर लेते हैं। तो कोप 26 कहां हुआ था, किसी को याद है? कोप 26 में क्या किया था, पंचामृत, याद रखिएगा, पंचामृत की घोषणा की गई थी। पंचामृत की घोषणा, ये पांच अमृत क्या क्या हैं हमें, पहला reach non fossil energy capacity by 500 gigawatt by 2030, यानी 2030 तक हमें 500 गीगावाट एनर्जी कैपेसिटी प्राप्त करनी है। कैसी? जो गैर जीवाश्म आधारित हो। जी हाँ, 500 गीगावाट गैर जीवाश्म आधारित ऊर्जा, ठीक दोस्त, याद रखिएगा। और पहले की बात, दूसरे की बात कर रहा है क्या दोस्त, दूसरा जो आपका अमृत रहा, fulfil 50% energy requirement via renewable energy. जी हाँ, अब देखा जाए तो 50% ऊर्जा किसकी बात हो रही है, नवीकरणीय ऊर्जा के माध्यम से।
ठीक दोस्त, नवीकरणीय ऊर्जा के माध्यम से जो ऊर्जा की आवश्यकता हमारे पास है अभी, तो उसका 50% हम कैसे पूरा करेंगे, नवीकरणीय ऊर्जा के माध्यम से। अब बात करें किसकी दोस्त, थर्ड की, रिड्यूस 1 बिलियन कार्बन इमिशन 2030। तो यहां पर हम क्या कर रहे हैं, एक बिलियन <clears throat> वन बिलियन कार्बन, बिल्कुल दोस्त 1 बिलियन टन की बात हो रही है, 1 बिलियन टन कार्बन इमिशन क्या करेंगे दोस्त, कम करेंगे, कार्बन इमिशन कम करेंगे, कार्बन इमिशन कम करेंगे कब तक, 2030 तक। चौथे की बात आती है दोस्त, reduce carbon intensity bigger than less या ग्रेटर देन 45% बाई 2030। तो यहां पर हम किसकी बात कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं कार्बन की जो इंटेंसिटी, इंटेंसिटी है उसको हम 45% से ज्यादा क्या करेंगे, कम करेंगे। जी हाँ, तो कार्बन न्यूट्रल बनाने की बात हो रही है, तो 45% से ज्यादा हम क्या करने वाले हैं, जो कार्बन इंटेंसिटी है उसको कम करने वाले हैं। तो इसी के लिए लाया गया क्या आपका सुगम। जी हाँ दोस्त, इसी के लिए लाया गया आपका सुगम, याद रखिएगा सुगम कार्बन न्यूट्रल बनाने की बात हो रही है। Achieve the target of net zero 2070। पांचवा जो हमने प्रण लिया यहां पर कि 2070 तक हम क्या करेंगे, हम नेट जीरो को प्राप्त कर लेंगे। जी हाँ, नेट जीरो को क्या करेंगे, बस 2070 तक प्राप्त कर लेंगे। तो दो हज़ार छह, सॉरी, कोप 26 ग्लासगो की बात कर लें तो वहां पर हमने 5 प्रण लिए। 5 प्रण की बात करें, इनको हम पंचामृत बोलते हैं। तो पंचामृत में प्रधानमंत्री जी ने वादे किए पूरे विश्व के सामने कि हम भारत, हम क्या करने वाले हैं। ठीक, तो 5 यहां पर देखा जाए टारगेट हमने सेट किए हैं। इन टारगेट को पूरा करने के लिए बहुत सारे प्रयास किए जा रहे हैं, तो उन प्रयासों को याद रखना है, वही सब आपसे पूछे जाएंगे आपके एग्जाम में। चलिए बात करते हैं अपने अगले प्रश्न पर। जी हाँ, चले चलिए, राज्यों की आधिकारिक भाषाओं के संदर्भ में निम्नलिखित युग्मों पर विचार करें। तो राज्यों की जो आधिकारिक भाषाएं हैं उनके संबंध में आपको क्या करना है, विचार करना है। थोड़ा सा कुछ होता ना कि कभी-कभी आप खाना खाते हो अचानक से मिर्च आ जाती है आपके खाने में, या फिर कहा जाए आपके निवाले में, तो ये सब प्रश्न ऐसे ही होते हैं। ठीक, अब इस प्रश्नों की बात करें अगर, तो आपको राज्यों की आधिकारिक भाषाओं के समय जो युग्म दिए गए हैं उन पर विचार करना है। 4 युग्म है यहाँ पर, इन चारों के बीच में क्या करना है, चलो दोस्त, चारों के विषय में आपको विचार करना है। तो त्रिपुरा की जो देखा जाए आधिकारिक भाषा क्या है, कोकबोरोक।
दूसरा मणिपुर की मैतेई, नागालैंड की इंग्लिश या अंग्रेजी, मेघालय की गारो। ये चार भाषाएं हैं, चार राज्य हैं। अब आपको बताना है ऊपर दिए गए कथनों में से कितने सही हैं, केवल एक, सिर्फ दो, सभी तीन, सभी चार। तो ये चार युग्म हैं यहाँ पर। अब चार युग्मों में से आपको बताना है कि किस राज्य की आधिकारिक भाषा सुमेलित है उसके सामने, ठीक, किस राज्य की आधिकारिक भाषा सुमेलित है उसके सामने। अब यहां पर अगर आपने थोड़ा सा भी ध्यान दिया होगा या फिर कहा जाए पिछली कक्षाओं की बात करें, लगभग सितंबर अगस्त की बात करें, तो वहां पर आपको देखने को मिलेगा क्या, देखने को मिलेगा कोकबोरोक भाषा के संदर्भ में। जी हाँ, कोकबोरोक भाषा के संदर्भ में बात करें तो कोकबोरोक भाषा को लेकर लोग काफ़ी जागरूक हुए थे। कोकबोरोक भाषा को देखा जाए दोस्त तो आठवीं अनुसूची में शामिल करने की बात कही गई थी कि हम इसको क्या करेंगे, आठवीं अनुसूची में शामिल कराएंगे, लेकिन अभी ऐसा है नहीं। कोकबोरोक जो है वो आठवीं अनुसूची में शामिल नहीं है। वहीं बात करें किसकी, त्रिपुरा की जो आधिकारिक भाषा है वो आपकी कौन सी है, कोकबोरोक है। मणिपुर की क्या है, मैतेई है। नागालैंड की क्या है, इंग्लिश है, और वहीं मेघालय की क्या है, गारो है। तो यहाँ पर कितने युग्म सही हैं या कितने कथन सही हैं, तो जी हाँ, सभी चारों के चारों युग्म जो है वो क्या है दोस्त, सही हैं। चारों के चारों युग्म सही हैं, याद रखिएगा, चारों के चारों युग्म सही हैं। Tripura board of secondary education ने त्रिपुरा में कोकबोरोक परीक्षा के लिए रोमन और बंगाली दोनों लिपियों की अनुमति दी है। जी हाँ, चर्चा में इसलिए रहा, कोकबोरोक की भाषा बात की बात करें तो पहली बार कोकबोरोक जो आपकी भाषा है यह कब, उन्नीस सौ नवासी में त्रिपुरा की आधिकारिक राजभाषा के रूप में इसको मान्यता दी गई 1979 में। वहीं त्रिपुरा के देखा जाए 19वीं आदिवासी समुदाय में से अधिकांश की भाषा क्या है, कोकबोरोक है। 19 आदिवासी समुदाय रहते हैं कहाँ, त्रिपुरा में, और उनकी अधिकांश अधिकांश लोग क्या बोलते हैं, कोकबोरोक बोलते हैं। और देखा जाए दोस्त तो यह एक स्वदेशी भाषाओं की तरह मौखिक भाषा भी है। इसे रोमन और बेंगलोर दोनों लिपियों में लिखा जा सकता है। और मैतेई की बात करें तो मणिपुर सरकार की एकमात्र आधिकारिक भाषा है, याद रखिएगा। यह उन भाषाओं में शामिल है जो भारत के संविधान की आठवीं अनुसूची का हिस्सा है। जी हाँ, आठवीं अनुसूची का हिस्सा है, उन भाषाओं में यह भाषा भी शामिल है आपकी। भारतीय अंग्रेजी की बात करें तो अंग्रेजी किस किस राज्य की आधिकारिक भाषा है, तो अरुणाचल प्रदेश और नागालैंड भारत के एकमात्र राज्य हैं जिनकी एकमात्र आधिकारिक भाषा क्या है, अंग्रेजी है। अरुणाचल प्रदेश की बात करें और नागालैंड की बात करें। अन्य राज्यों की बात करें, जी हाँ, अन्य राज्यों की अगर बात करते हैं तो जिनमें अंग्रेजी अतिरिक्त आधिकारिक भाषा के रूप में दर्ज की गई है तो वो आपकी हिमाचल प्रदेश है, कर्नाटका है, केरला है, मणिपुर है, राजस्थान है, तमिलनाडु, ये क्या है दोस्त, ये राज्य शामिल हैं। जी हाँ, जिनकी आधिकारिक भाषा के या कहा जाए जिनकी एक भाषा के रूप में इनकी एक आधिकारिक भाषा के रूप में अंग्रेजी को भी क्या किया गया है, शामिल किया गया है। ठीक, अब बात करें किसकी, गारो की। जी हाँ, मेघालय की प्रमुख भाषा है। अब देखा जाए दोस्त खासी गारो, जी हाँ खासी गारो है मेघालय की भाषा, और देखा जाए तो अंग्रेजी राज्य की आधिकारिक भाषा भी है। ठीक दोस्त, याद रखिएगा मेघालय की जो प्रमुख भाषा है वह खासी भी है और गारो भी है, और इसके साथ साथ क्या है, इसके साथ साथ आधिकारिक भाषा में अंग्रेजी भी शामिल है। और ये देखा जाए दोस्त, ये आपकी खासी और गारो भाषाएं और साहित्य क्या है दोस्त, ईसाई मिशनरियों के पहल पर विकसित हुए। और जी हाँ दोस्त, और यही आधुनिक भारत की भाषाओं की सूची में उभरे भी। अब देखा जाए अगले हम बात करते हैं किसकी दोस्त, अगले हम बात करते हैं अपने प्रश्न पर। तो देश की जो राज्य हैं, राज्य की जो आधिकारिक भाषाएं हैं, वो राज्य जो चर्चा में रहे हैं, खास करके उनकी सांस्कृतिक ऐतिहासिक पृष्ठभूमियों को जरूर खंगालेंगे। ठीक, आइए चलते हैं अब अपने अगले प्रश्न पर। सियामांग गिब्बन, जी हाँ दोस्त, सियामांग गिब्बन जो हाल ही में खबरों में थे, मुख्य रूप से किसके लिए जाने जाते हैं? मुख्य रूप से किसके लिए जाने जाते हैं? उनके गले की बड़ी थैली, उनकी लुप्तप्राय स्थिति, उसकी गायन आवाजें या उनकी एक पत्नी प्रकृति। ये चार विकल्प हैं आपके सामने, अब आपको बताना है सियामांग जो गिब्बन हाल ही में देखे गए या चर्चा में रहे, ये आपके किस लिए, जी हाँ किस लिए ये आपके देखा जाए दोस्त मुख्य रूप से किस लिए जाने जाते हैं, ठीक, किस लिए जाने जाते हैं, ठीक, किस लिए जाने जाते हैं। तो विकल्प बड़ा सा आसान है, आपने कभी इन सब चीजों को बोलते हुए नहीं सुना होगा। आपने अपना अभी तक का जो जीवन है बिताया होगा किस पे, बिताया होगा शॉर्ट्स पे। ठीक, यूट्यूब पे आप क्या देखते हैं, शॉर्ट्स देखते हैं। शॉर्ट्स देख के क्या करते हैं, खुश हो जाते हैं। खुश होके क्या करते हैं, अपने समय का देखा जाए दोस्त आप दुरुपयोग कर रहे हैं, अपने समय को आप बर्बाद कर रहे हैं। उन समय का उपयोग आप करिए अच्छी चीजों को देखने के लिए जो आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से क्या है, महत्वपूर्ण है। कम से कम आप ऐसे सोच लीजिए कि हमारे एग्जाम के संदर्भ में अगर हम बात करें, यूपीएससी अगर हमसे पूछेगा तो क्या पूछ सकता है आपसे। यूपीएससी चींटी के बारे में भी पूछ सकता है, यूपीएससी आपसे गिलहरी के बारे में भी पूछ सकता है, यूपीएससी आपसे ओरंग उटान के बारे में भी पूछ सकता है। तो यूपीएससी आपसे किसके बारे में, जो आपकी निहारिकाएं हैं, नेबुलाएं हैं, उनके बारे में भी पूछ सकता है। तो यूपी क्या है, यूपीएससी क्या है, यूपीएससी की बात करें तो यूपीएससी एक अणु भी है, एक परमाणु भी है, और यूपीएससी क्या है दोस्त, ब्रह्मांड भी है। तो कहीं कुछ भी पूछा जा सकता है आपसे यूपीएससी से, लेकिन वह चीज क्या होगी, चर्चा में होगी। तो जी हाँ, ये जो आपके सियामांग गिब्बन हैं, सियामांग गिब्बन की बात करें तो ये अपनी गायन शैली की जो इनकी आवाजें होती हैं, जी हाँ दोस्त, गायन शैली की जो आवाजें होती हैं इनके लिए जाने जाते हैं। जी हाँ, उनकी आवाज या फिर कहा जाए उनकी गायन शैली के लिए जाने जाते हैं आपके सियामांग गिब्बन। ठीक, ये रहे क्या आपके, ये रहे आपके सियामांग गिब्बन। जी हाँ, सियामांग गिब्बन। इनके देखा जाए दोस्त गायन शैली इनकी जो होती है वो बड़ी अनोखी होती है। तो आज आप लोग क्या करेंगे, यूट्यूब पे जाएंगे, सर्च करेंगे सियामांग गिब्बन और इनकी जो देखा जाए इनके नेचर के साथ जो इनका संबंध है उसको पढ़ने का या फिर कहा जाए समझने का प्रयास करेंगे। ठीक, काफी सारी चीजें होती हैं जो आपके कहीं किताबों में नहीं लिखी होती। यूपीएससी ने 2023 में ओरंगुटान के बारे में पूछा आपसे, कहीं किसी किताब में नहीं लिखा गया है कि वह लकड़ी का यूज करता है किसके लिए, शहद को चाटने के लिए, फिर कहा जाए जो चींटियां हैं उनको निकालने के लिए, कहीं नहीं लिखा है। न तो आपके किसी स्टैंडर्ड एनवायरनमेंट की किताब में लिखा है, न तो कभी न्यूज़ के पेपर्स में आता है। ये सब चीज़ें आपको देख के या फिर कहा जाए आपके बिहेव में जो चीज़ें होती है ना, वो चीज़ें समझ में आती हैं आपके। ओरंगुटान को आपने लकड़ी के साथ करतब करते हुए देखा होगा ना, लकड़ी के साथ खेलते हुए, या फिर कहा जाए लकड़ी उसके हाथ में अक्सर देखी होगी आपने। धान की पौध तैयार करना सबने देखा है, बस खाली थोड़ा सा उसको क्या किया, अपग्रेड करके आपसे पूछ दिया कि भाई राइस इंटेंसिफिकेशन क्या है, बस उलट गए उसी में। चीजें जो हैं कम से कम गंभीरता के साथ उन सब चीजों को देखने का प्रयास करिए। आपके आसपास क्या चीजें हो रही हैं, सरकार के द्वारा कोई अवेयरनेस कार्यक्रम चलाया जा रहा है, अगर सरकार के किसी मंत्रालय द्वारा कोई प्रोग्राम चलाया जा रहा है अगर, तो उसको देखिए, समझिए, नोट करिए, ये जरूरी है आपके लिए। बस स्टैंड पे मिल जाएंगी चीजें, रेलवे में मिल जाएंगी चीजें। रेलवे में वो बाबा बंगाली वाला आपको ऐड नहीं देखना है, ठीक। भारतीय संस्कृति मंत्रालय द्वारा चलाए गए बहुत सारी चीजें हैं जो आपके रेलवे के देखा जाए डैशबोर्ड पर लगी होती है, या फिर कहा जाए रेलवे की बोगीज में लगी होती है, उनको पढ़िए आप। तो ऐसी चीजें कवर होती हैं आपकी। राह चलते, उठते, बैठते, पढ़ते, सब जगह आपको क्या मिलेंगी, इंफॉर्मेशन मिलेंगी। इंफॉर्मेशन गैदरिंग करना ही आपका काम है। चलें, बिल्कुल।
चलिए अब चलते हैं आगे। तो ये किसकी बात हो रही है? बात हो रही है आपके सियामांग गिबन की बात हो रही है। सियामांग गिबन की बात करें तो ये क्या है दोस्त? ये देखा जाए दोस्त आयुसीएन में क्या है, इंडेंजर्ड की श्रेणी में रखे गए हैं। ठीक दोस्त, इंडेंजर्ड की श्रेणी में रखे गए हैं। अब देखा जाए जो पाए कहाँ जाते हैं, जी हाँ, इनकी बात करें, सियामांग गिबन की बात करें तो ये आपके इंडोनेशिया में, मलेशिया में और थाईलैंड में, जी हाँ, इंडोनेशिया, मलेशिया और थाईलैंड में पाए जाते हैं ये, याद रखिएगा, इंडोनेशिया, मलेशिया और थाईलैंड में। ठीक, केवल ये तीन देशों में पाए जाते हैं आपके सियामांग गिबन। अब अन्य गिबनों की बात कर लें, वेस्टर्न हुलाक गिबन की बात कर लें तो ये क्या है दोस्त? ये आपके आईयूसीएन की रेड लिस्ट में क्या है, इंडेंजर्ड की श्रेणी में रखा गया है वेस्टर्न हुलाक गिबन। और वही बात करें ईस्टर्न हुलाक गिबन की बात करें, जी हाँ, ईस्टर्न हुलाक गिबन की बात करें तो आईयूसीएन की रेड लिस्ट में इसको कहाँ रखा गया है? इसको सुभेद की श्रेणी में रखा गया है। ठीक, और वही बात करें किसकी, स्काई वॉकर गोरिल्ला या फिर कहा जाए गौलियोंग हुलाक गिबन की बात करें तो ये क्या है दोस्त? ये आपके देखा जाए तो आईयूसीएन की रेड लिस्ट में क्या है, ये क्रिटिकली इंडेंजर्ड है। स्काई वॉकर या फिर कहा जाए गाओलियोंग हुलाक गिबन की बात करें तो ये क्या है दोस्त, क्रिटिकली इंडेंजर्ड है आईयूसीएन की रेड लिस्ट में। तो पूछा जा सकता है आपसे, कोई यहां पर इंडेंजर्ड है, कोई सुभेद्य है, या फिर कहा जाए कोई क्रिटिकली इंडेंजर्ड है, तो जाहिर सी बात है उनकी जो उपजातियां हैं उनको तो देखना पड़ेगा, है ना हमें। हम हुलांगोपार गिब्बन अभ्यारण्य के बारे में पढ़ रहे थे अभी पीछे कुछ कुछ दिनों पहले, हुलांगोपार गिब्बन अभ्यारण्य, वहां पर हमारे कौन कौन से गिबन पाए जा रहे थे, वेस्टर्न हुलाक गिबन और ईस्टर्न हुलाक गिबन। इनकी जो स्थिति है वो सर्वेक्षण संरक्षण की स्थिति अलग अलग है। हो सकता है यूपीएससी जानता हो कि आपने ये पढ़ रखा हो, आपसे पूछ देगा किसके बारे में, स्काई वॉकर हुलाक गिबन के बारे में, क्रिटिकली इंडेंजर्ड है, आपने नहीं पढ़ा, दो नंबर आपके गए। तो ये चीजें होती हैं, थोड़ा सा आपको अपनी लिमिट के बियॉन्ड जाना पड़ेगा। अगर आप सोच रहे हो कंफर्ट जोन में बैठकर एक चेयर पर घर में सब चीजें व्यवस्थित हों, तो ऐसे नहीं होती तैयारी, आपको अपनी लिमिट से बाहर जाना पड़ेगा। और जी हां, सपने बड़े हैं तो देखना पड़ेगा बच्चे, करना पड़ेगा आपको। <clears throat> हाँ जी, चलिए चलते हैं आगे, अपने अगले प्रश्न पर चलते हैं। वैश्विक जैव ईंधन गठबंधन ग्लोबल बायोफ्यूल अलायंस के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। आइए विचार करते हैं ग्लोबल बायोफ्यूल अलायंस के बारे में। पहला, भारत, ब्राजील और अमेरिका गठबंधन के संस्थापक सदस्य हैं। दूसरा, इसे टिकाऊ ईंधन, टिकाऊ जैव ईंधन के उपभोग को तेज करने के उद्देश्य से कोप 26 ग्लासगो शिखर सम्मेलन के मौके पर लॉन्च किया गया। जी हां, बात किसकी कर रहे हैं हम? बात कर रहे हैं ग्लोबल बायोफ्यूल अलायंस की। जी हां, global biofuel alliance Bharat Brazil America गठबंधन के सदस्य हैं। और वहीं बात कर रहा है दूसरे कथन की कि इसे टिकाऊ जैव ईंधन के उपयोग को तेज करने के उद्देश्य कोप 26 जो ग्लासगो में हुआ वहां पर इस ग्लासगो के मौके पर इसे लॉन्च किया गया। सही कथन चुनना है आपको। तो जी हां, केवल एक, केवल दो, सी एक, एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। तो यहां पर किसकी बात हो रही है? बात हो रही है वैश्विक जैव ईंधन गठबंधन की, ग्लोबल बायोफ्यूल अलायंस की बात हो रही है। तो ऐसे में पहले तो उत्तर बता दूं आपको, उत्तर बता दूं, उत्तर आपका देखा जाए तो केवल और केवल एक है, यानी कि ए है, यानी कि ये आपका कोप 26 के दौरान नहीं लॉन्च किया गया था। ये आपका देखा जाए दोस्त, ये आपके जी ट्वेंटी के दौरान, जी हाँ, भारत जब जी ट्वेंटी की अध्यक्षता कर रहा था उस समय यह दौरान लागू किया गया था, जी ट्वेंटी के दौरान। भारत, ब्राजील, अमेरिका इसके सदस्य देशों में से हैं। तो जी हाँ, तो यहां पर देखा जाए Argentina, Bangladesh, Brazil, India, Italy, Mauritius, South Africa, UAE, USA, ये क्या है? ये संस्थापक सदस्य हैं किसके? ग्लोबल बायोफ्यूल अलायंस के। ऑब्जर्वर कंट्रीज की बात करें तो कनाडा और सिंगापुर, ये क्या है दोस्त? ये आपके ऑब्जर्वर कंट्रीज हैं। जी हाँ, ऑब्जर्वर कंट्रीज की बात करें तो सिंगापुर क्या है दोस्त? जी हाँ, सिंगापुर, बिल्कुल दोस्त, सिंगापुर की बात करें तो सिंगापुर और आपका देखा जाए कनाडा, ये क्या है? ऑब्जर्वर कंट्रीज हैं आपकी। चलिए अब बात करते हैं अगले प्रश्न पर। अर्ग चेच 002 जो हाल ही में समाचारों में देखा गया किससे संबंधित है? जी हां, अर्ग चेच 002 जो हाल ही में समाचारों में देखा गया किससे संबंधित है? विकल्प ए, हाल ही में चर्चा में रही महामारी, बी, अब तक पाई गई सबसे पुरानी ज्वालामुखी चट्टान, सी, एक धूमकेतु, डी, यह अंतरिक्ष मलबे को साफ करने के लिए एक ईएससी की पहल है, यानी कि यूरोपियन स्पेस एजेंसी की पहल है। ये चार विकल्प हैं आपके सामने और संबंधित है किससे? अर्ग चेच, जी हाँ, 002 के, अर्ग चेच 002 की बात, अर्ग चेच 002 की बात करें, जी बिल्कुल, स्वागत है हर्षित जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका। जी हाँ, अर्ग चेच 002 की बात करें, हाल फिलहाल में देखा जाए तो ये क्या है दोस्त? हमने क्या देखा था? हमने अर्ग चेच 002 के बारे में बात किया था। बात हमने कहा, हम क्या कर रहे थे? माली की बात कर रहे थे। हम बात किसकी कर रहे थे? हम आपके वेस्टर्न देखा जाए अल्जीरिया की बात कर रहे थे, यानी कि वेस्टर्न सहारा में अल्जीरिया की बात कर रहे थे। अब ऐसे में क्या हुआ? ऐसे में वहां ऐसी चट्टानें पाई गई या फिर कहा जाए ऐसे रॉक्स पाए गए जहां पर उन रॉक्स में क्या थे? उन रॉक्स में बहुत सारे मिनरल थे और वो मिनरल्स आज के नहीं थे। और देखा जाए दोस्त ये मिनरल्स कब के, यानी कि 4.5 बिलियन ईयर पुराने थे। जी हाँ, 4.5 बिलियन ईयर पुराने थे। ठीक, तो अब तक पाई गई सबसे पुराना ज्वाल, पुरानी ज्वालामुखी चट्टान है क्या? अर्गचेच। जी हाँ, सबसे पुरानी ज्वालामुखी चट्टान है क्या? अर्गचेच। बात कर लेते हैं इस पर। तो ये वो चट्टाने हैं जिनमें हरे रंग के क्रिस्टल पाए गए हैं और ये बाहरी अंतरिक्ष से आए हैं ऐसा कहा जाता है। और देखा जाए दोस्त, जो सौर मंडल की शुरुआत से क्या हुए हैं, अभी तक बचे हुए हैं। जी हाँ, जो सौर मंडल की शुरुआत से अभी तक बचे हुए हैं। और देखा जाए दोस्त, इनमें बहुत सारे ऐसे मिनरल्स हैं जो हमारी ज़रूरतें हैं वो पूरी कर सकते हैं। जैसे हम किसकी बात करते हैं, ऊर्जा की बात करते हैं। ऊर्जा के लिए हम क्या करते हैं, जैसे हम यूरेनियम को खोजते हैं या फिर कहा जाए अन्य ऐसे तत्व खोजते हैं जो ऊर्जा के रूप में हम, ऊर्जा के संसाधनों के रूप में उसका हम उपयोग कर सकें। तो अब यहां पर देखा जाए तो ये क्या है, वे एक उल्कापिंड के टुकड़े हैं जो अब तक पाई गई सबसे पुरानी ज्वालामुखी चट्टान है। ठीक दोस्त, अब तक पाई गई सबसे ज्वाला पुरानी ज्वालामुखी चट्टान है। और कितनी पुरानी है दोस्त, मैंने आपको बताया 4.5 बिलियन ईयर पूर्व की है। ठीक दोस्त, याद रखिएगा। और ये तब की है यानी कि जब पृथ्वी बन रही थी। ये बाहरी है यानी कि धरती के जो तत्व पाए जा रहे हैं उनमें से नहीं है, अलग है। अब देखा जाए इसे असमूहीकृत एकोंड्राइट के रूप में जाना जाता है। ठीक दोस्त, जिसका अर्थ है उनके मूल शरीर और पारिवारिक रिश्ते क्या हैं, अज्ञात हैं। ठीक, ऐसे कोई सदस्य जो आपके गांव में आ जाए जिसके आगे पीछे का कुछ नहीं आपको पता, तो ठीक वैसा ही है ये। ठीक, जिसका नाम भाई आपसे कोई अलग नाम बताता हो, आपसे कोई अलग नाम बताता हो, ठीक, और उसके आगे पीछे का कुछ नहीं पता कि भाई कहाँ से आया है, किस राज्य का है, किस देश का है, या कहा जाए इसके माता पिता कौन है, भाई बहन कौन है, तो आगे पीछे कुछ पता ना हो, तो इनको क्या कहा जाता है, एकोंड्राइट्स कहा जाता है। जी हाँ, एकोंड्राइट्स कहा जाता है। यानी जो हमारे तत्व पृथ्वी पर पाए गए हैं उनमें से इनके इनमें प्राप्त जो तत्व हैं वो क्या हैं, तो वो अलग हैं। अब बात करें किसकी दोस्त, अब देखा जाए तो ये इनमें सीसा 206, इनमें लेड की बात करें, लेड टू टू जीरो सिक्स की बात करें, लेड 207 की बात करें, प्रचुर मात्रा में है। और यहां पर देखा जाए दोस्त, अविघटित यूरेनियम 238, यूरेनियम 235 भी पाए गए हैं इनमें। जी हाँ, तो ये आपके जो सौर मंडल का निर्माण हो रहा था उस समय के प्राप्त जो है क्या है दोस्त, ये चट्टाने हैं। जी हाँ, उस समय की प्राप्त ये चट्टाने हैं। तो ये चीजें आपको क्या मिलेंगी, ये चीजें देखा जाए तो बहुत सारी चीजें आपको ऐसी मिलेंगी, आपको ब्रह्मांड में चीजें मिलेंगी, आपको पृथ्वी के संगठन में चीजें मिलेंगी, आपको अन्य ग्रहों पर जहां जहां हम जा रहे हैं अभी वहां पर मिलेंगी चीजें। हम सुपर अर्थ खोज रहे हैं, हम एक्सोप्लैनेट खोज रहे हैं, तो बहुत सारी चीजें आपके सामने आएंगी। यानी कि आपके सामने ऐसे कौतूहल भरे देखा जाए तथ्य होंगे जिनके बारे में सुनकर जानकर आप भी अचंभित होंगे। तो ऐसे में क्या करना है, ऐसे में देखा जाए, जी हाँ, हाँ, इन चट्टानों से ज्ञान की प्राप्ति होगी। जी हाँ, बिल्कुल ज्ञान की प्राप्ति होगी दोस्त। अब देखा जाए तो ऐसे में क्या है, हमें सतर्क रहना है, चीजों को तैयार करके रखना है। ठीक, तो ये रहा क्या दोस्त, ये रहा अर्गचेच की बात। चलिए हाल ही में एक प्रश्न और हल कर लेते हैं, शॉर्ट सा प्रश्न, छोटा सा प्रश्न की बात करें पहले। जी हाँ, बात करते हैं इस प्रश्न की। हाल ही में चर्चा में रहा एन ट्रीट तकनीक, एन ट्रीट तकनीक निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? एन ट्रीट तकनीक की बात करें तो ए जल शोधन से, बी मृदा उपचार से, सी कैंसर उपचार से, डी आपके अंतरिक्ष मलबे से। तो जी हाँ, एन ट्रीट तकनीक की बात करें तो यहां पर जल शोधन से, जी हाँ, तो जल शोधन से संबंधित है क्या आपकी एन ट्रीट तकनीक। जी हाँ, एन ट्रीट तकनीक किससे संबंधित है आपके? जल शोधन से। तो महाराष्ट्र की जो देखा जाए तो सरकार है या फिर कहा जाए वहां की जो नगर पालिका है, वो अपशिष्ट जल के शोधन को क्या कर रही है दोस्त, बढ़ावा दे रही है, यानी कि उसके ट्रीटमेंट का इलाज, उस, उस जल का ट्रीटमेंट कर रही है। तो उस जल के ट्रीटमेंट के लिए एन ट्रीट तकनीक देखा जाए दोस्त क्या कर रही है, प्रयोग में ला रही है। और ये देखा जाए दोस्त पूरी तरह से क्या है, इको फ्रेंडली बेस्ड है। जी हाँ, इको फ्रेंडली बेस्ड जहाँ की तकनीक है। यहाँ पर ऐसे उत्पादों को उपयोग किया जाएगा जो पर्यावरण को नुकसान न पहुंचाते हों। ठीक, जैसे हम किसकी बात करें, नारियल के जूट की बात करें, जैसे हम किसकी बात करें, हम बात करते हैं कागज की। ठीक, तो ये सब चीजें क्या लाएंगे, रेत, ये सब चीजें या लकड़ी के बुरादे, ये सब चीजें लाई जाएंगी इस जो, जो जल अनुपचारित है उसको उपचारित करने के लिए। ठीक, चलें आगे। बिल्कुल दोस्त, आगे नहीं चलना है। अब अपनी इस, देखा जाए सफर को देते हैं यहीं विराम। मिलते हैं कल सुबह ठीक सात बजे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।